चेरी कॉफ सीरफ का इस्तेमाल आप लोगों ने कभी न कभी तो किया ही होगा यदि आप लोगों को नहीं पता है कि चेरी कॉफ सीरफ का इस्तेमाल किस प्रकार के खांसी से रहा दिलाने के लिए अप्टर आपको लिख के देते हैं तो आज के इस वीडियों के जरी आपको ब प्रोड़ेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सोखी खासी के इलाज के लिए किया जाता है यह छिंकने नाग बहने आखों से पाने निकलने और गले की जलान जैसे इलर्जी के लच्छणों से रहा दिलाता है यह बन नाग या जकरन से भी रहा दिलाता है चेरी कॉफ सिर्फ के फ सावट्पर जैसा मस्फूस होता है और जुकाम फ्लूर एलर्जी या गले में जलन के काड़ हो सकता है चेरी कॉफ सिर्फ सूखी और खुश्खासी को दवाता है या इलर्जी के लच्छण जैसे आखों में पानी आना छίνख आगगले में जलन से रहात भी देता इाब MAX और प्रभावी है चेरी कॉफ सीरफ आंतर पर कुछ मिन्टों के फितर काम करना शुरू कर देताmat करना हिए कर दा घंटों करने से होने जैसे की मिचली आना उड़न्टी उप में कमें सीर दर्द त्याद सारे साइड फेप कुछ हो सकते हैं चेरी कॉप सीरप का इस्तेमाल कैसे करें तो इस दवा के लिए आपको डॉक्टर के सला ले लेने चाहिए और इसे सेल्फ मेडिकेशन ना करें इस दवा को लेने से पहले से इसें जो अपने वालग का पोता है उससे मापएं और फिर पी एं इसेमाल करने के पहले अचछी तरीके से हिलाएं चेरी कॉप सीरप को आप खाने के साथ या भूके पेट भी ले सकते हैं लेकिन बेहतर यह होता है कि आप इसे एक फिक्स टाइम पर लें चेरी कॉप सीर तीन दवाओं का मिस्रड होता है फिनाइलेफरिन, प्लॉर्फिनेरमाइन मैलेट और डेक्स्ट्रो में थार्पन हाइडरोग्रमाइड ये तीन दवाओं के कॉम्बिनेशन से चेरी कॉप सीरप को बनाया जाता है और ये दवाओं कैसे काम करती है तो फेनिल्फरिन एक बंद आखों से पानी गीरना यह यहां चीक आने की स्थिति राहत पहुचाता है और जो तीसरा इसका ड्रग डेक्स्ट्रो में थार्पन हाइडरोमाइड तो ये एक कप सप्रिसेंट होता है जो कप को दबाने का काम करता है जो मारे मस्तिक्स में कप सेंटर के जो कार होता है उसक को सब्सक्राइब करिया इसे मेडिसें से रिलेटेड कॉंटेंट देखने के लिए तो किड से मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद